नमस्कार, SPN9NEWS आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं अक्षय अग्रवाल। स्वागत है तमाम दर्शकों का इस खास पेशकश में, जहां आज बात होने वाली है गुरुवार को सुनाए गए सर्वोच्च न्यायालय के उस फैसले को लेकर के जिसने बीजेपी नेतृत्व वाली केंद्र सरकार या कहें कि मोदी सरकार को बैकफुट पर धकेल दिया है। दरअसल ये जो पूरा मामला है ये शुरू होता है साल 2017 से। साल 2017 में केंद्र सरकार के द्वारा इलेक्टोरल बॉन्ड पेश किया गया। इलेक्टोरल बॉन्ड जब सरकार ने पेश किया तो उस वक्त से ही इस पर सवाल उठे और विपक्ष ने इसका विरोध करते हुए इसकी आलोचना भी खूब की। लेकिन इसके बाद केंद्र सरकार ने 29 जनवरी 2018 को इलेक्टोरल बॉन्ड को कानूनी अमली जामा पहना दिया, यानी ये एक प्रकार का अब कानून बन गया या कहीं की कानून के दायरे में आ गया। इलेक्टोरल बॉन्ड आखिर क्या था इलेक्टोरल बॉन्ड, सबके मन में ये सवाल आता है। लेकिन उससे पहले बता दें कि इस ही इलेक्टोरल बॉन्ड पर सर्वोच्च न्यायालय ने गुरुवार को हुई यहां पर अपनी 5 सदस्यीय पीठ के माध्यम से ये फैसला सुनाया है कि यहां इलेक्टोरल बॉन्ड अब आगे नहीं चलेंगे और उन्हें रद्द करार कर दिया है। साथ ही साथ उसमें पारदर्शिता को लेकर भी अब यहाँ फैसला सुना दिया गया है कि जो कोई भी इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए अब तक पार्टी को फंड मिला है, जितना फंड मिला है, जितने भी राजनीतिक दलों को मिला है, वो अब सबके सामने आना चाहिए। दरअसल आपको बता दें कि इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर के सरकार ने जब 2018 में कानून बनाया तो उसमें नियम ये भी थे कि इलेक्टोरल बॉन्ड जो कोई भी व्यक्ति किसी भी राजनीतिक दल को देगा तो उसका नाम गोपनीय रखा जाएगा, यानी कि उसके नाम का खुलासा नहीं किया जाएगा, चाहे वो व्यक्ति इलेक्टोरल बॉन्ड बीजेपी को ही दे, कांग्रेस को दे या अन्य किसी और राजनीतिक दल को दे, लेकिन उसका नाम जग जाहिर नहीं किया जाएगा। अब जब इस बात पर यहाँ ये आती है निकलकर कि इलेक्टोरल बॉन्ड में जो यहाँ इलेक्टोरल बॉन्ड खरीद कर पार्टी को देने वाला व्यक्ति होगा उसका नाम जग जाहिर नहीं किया जाएगा, तो उसको लेकर ये चीज आती है कि ये जो नियम इलेक्टोरल बॉन्ड के कानून में है ये सीधे तौर पर आरटीआई का उल्लंघन करता है। दरअसल आपको बता दें यहाँ पर कि इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए जो पैसा एक पार्टी को मिलता, अगर उस पैसे को कोई भी देश का नागरिक जानना चाहे या कोई भी देश का नागरिक ये जानना चाहे कि पार्टी को इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए कितना फंड मिला है, वो ये नहीं जान सकता था, क्योंकि यहाँ पर जो पारदर्शिता होती है उस पर रोक लगा रखी थी केंद्र सरकार ने और ये सीधे तौर पर खिलाफ कर रहा था संविधान के द्वारा दिए गए तमाम नागरिकों को सूचना के अधिकार का एक प्रकार से उल्लंघन करता नजर आ रहा था।
अब इसमें तमाम चीजें हैं, तमाम सवाल हैं, जिसमें सबसे पहली चीज यही आती है निकल करके कि आखिर इलेक्टोरल बॉन्ड है क्या। दरअसल आपको बता दें कि जब 2018 में संसद के माध्यम से कानून बताते हुए केंद्र सरकार ने इलेक्टोरल बॉन्ड को पेश किया था, तो ये एक प्रकार की एक डिजिटल चीज थी या कहें कि एक डिजिटल नाम था इलेक्टोरल बॉन्ड। इससे ये था कि जब सरकार ने इसे पेश किया तो देश में जो एसबीआई की ब्रांच है, देश में जो यहाँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तमाम शाखाएं हैं, उनमें से कुछ चुनिंदा शाखाओं को इलेक्टोरल बॉन्ड उपलब्ध कराए, जिनकी कीमत रखी गई एक हजार रुपए से एक करोड़ तक, जिसमें एक हजार रुपए, इसके बाद दस हजार, फिर एक लाख, दस लाख और फिर जाकर के एक करोड़। यानी कि इलेक्टोरल बॉन्ड यहाँ केंद्र सरकार ने एसबीआई की कुछ चुनिंदा शाखाओं को उपलब्ध कराए, जिनका मूल्य एक हजार रुपए से एक करोड़ रखा गया। अब इसमें यहाँ सारा मामला इस तरीके से था कि इलेक्टोरल बॉन्ड को कोई भी सेविंग अकाउंट वाला व्यक्ति खरीद सकता है, चाहे एक हजार वाला खरीदे चाहे एक करोड़ का। फिर जब वो व्यक्ति इलेक्टोरल बॉन्ड को खरीद लेता है तो उसके बाद वो इलेक्टोरल बॉन्ड किसी भी राजनीतिक दल को उपहार, तोहफे और भेंट के रूप में दे सकता है। जब इलेक्टोरल बॉन्ड यहाँ पर किसी भी राजनीतिक दल को दिया जाएगा तो वो राजनीतिक दल उस ही इलेक्टोरल बॉन्ड को बैंक में ले जा करके उसके पैसे अपने नाम करा सकता है। ये सीधे तौर पर इलेक्टोरल बॉन्ड में शामिल किया गया था और जो व्यक्ति यहां पर इलेक्टोरल बॉन्ड खरीद करके राजनीतिक दल को उपहार में देता उसको यहां गोपनीय रखा गया, उसके नाम को गोपनीय, उसकी पहचान को गोपनीय रखा गया। अब सबसे पहले यह सवाल इस बात पर उठा कि इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए अगर सीधे तौर पर पार्टियों को फंड पहुंचाने की बात है तो इसमें यहां पारदर्शिता क्यों नहीं है। इसके बाद यहां पर यह बात भी विपक्ष द्वारा कही गई कि ये पूरी तरीके से एक बड़ा भ्रष्टाचार है जिसकी भविष्य में जांच होगी और अभी से बल्कि इसकी जांच होनी चाहिए, लगातार विपक्ष का कहना रहा। और फिर इसी मामले को लेकर सर्वोच्च न्यायालय का दरवाजा खटखटाया, जिस पर बीते गुरुवार को सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला सुनाते हुए इलेक्टोरल बॉन्ड को रद्द करार दे दिया। इस बीच कांग्रेस के दिग्गज नेता पवन खेड़ा की इस मामले पर प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, इसमें क्या कुछ वे कहते नजर आए, जरा सुनिए इस वीडियो में।
पहले कोई ऐसी कंपनी जो एक रुपये का प्रॉफिट दिखाए और सौ करोड़ दे दे, ये संभव नहीं हो सकता था। शेल कंपनीज के माध्यम से इस तरह से काला सफेद होने का कोई संभावना नहीं थी। अब इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम के जरिए यह बहुत आसान हो गया है कि कोई भी दस शेल कंपनीज कहीं भी खोल दे और चुपचाप से इलेक्टोरल बॉन्ड्स खरीद ले। किस किस को मालूम है? एसबीआई और शहंशाह, और किसी को मालूम नहीं पड़ेगा। और उसकी एवज में वो शहंशाह कुछ भी दे सकता है उस कंपनी को, कोयले की खदान दे सकता है। जो बार-बार इस, इस मंच पर बैठकर राहुल गांधी ने कितनी बार उनके मित्र गौतम अदानी के विषय में बहुत चर्चा की है। अब हम सब जानना चाहते हैं कि एक विशेष कृपा अपने दोस्त पर जो आपकी हुई है, क्या ये बावन सौ करोड़ का इससे कोई लेना देना है? हम ये जानना चाहते हैं।
तो सुना आपने यहाँ पर कि पवन खेड़ा सीधे तौर पर भारतीय जनता पार्टी और मोदी सरकार पर निशाना साधते नजर आए। इसके अलावा आपको बता दें कि जब से यहाँ कल शाम यानी कि गुरुवार की शाम से जब Supremecourt ने यह फैसला सुनाया कि इलेक्टोरल बॉन्ड रद्द किए जाते हैं, उसके बाद से ही लगातार विपक्ष केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साध रहा है और आड़े हाथों बीजेपी को ले रहा है। ऐसे में अब तमाम विपक्षी दलों ने एकजुट होकर के एक सुर में ये बात कहनी शुरू कर दी है कि नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए अपने जो बिजनेसमैन दोस्त हैं उनको फायदा पहुंचाने की कोशिश की है। ये बात साफ तौर पर अब कहते नजर आ रहे हैं। इसके साथ ही लगातार विपक्ष का ये भी कहना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी सरकार और अपने इस इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए अपने करीबियों और बिजनेसमैन को सीधे तौर पर फायदा पहुंचाया है और बदले में उनसे काफी भारी रकम पार्टी के चंदे के रूप में ली है। ये लगातार विपक्षियों का कहना है। ऐसे में आपको बता दें कि विपक्ष लगातार ही मोदी सरकार पर इस बात को लेकर हमलावर रहता है। साथ ही साथ मोदी सरकार पर गौतम अडानी को फायदा पहुंचाने के आरोप भी विपक्ष लगातार लगाता है। अब जिस तरीके से ये बात विपक्ष ने उठाई है, उसके बाद माना जा रहा है कि बीजेपी इस मामले में पूरी तरीके से बैकफुट पर आ गई है, क्योंकि इसकी बड़ी वजह एक ये भी मानी जा रही है कि बीजेपी की तरफ से इस पर कोई भी जवाबी प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है। जबकि यहाँ जिस तरीके से गुरुवार शाम को सर्वोच्च न्यायालय ने यह फैसला सुनाया है, उसके बाद से ही विपक्ष के कई नेताओं ने एकजुट होकर के इस फैसले का स्वागत किया, साथ ही साथ सरकार की जमकर आलोचना भी की। अब जिस तरीके से सरकार की आलोचना यहां जमकर हो रही है, बीजेपी की आलोचना यहां जमकर की जा रही है, इस पर बीजेपी काफी इस मामले में पीछे बैकफुट पर नजर आ रही है। इस बीच तमाम विपक्षी नेताओं ने एकजुट होकर के एक सुर में यहां अपनी बात रखी और बीजेपी को पूरी तरीके से यहां घेराबंदी भी करने की कोशिश की। और सारा मामला यहां पर आता है इलेक्टोरल बॉन्ड का, और इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर के इसलिए भी फंसाया जा रहा है क्योंकि Supremecourt का इलेक्टोरल बॉन्ड को रद्द करने का फैसला ऐसे वक्त में आया है जब देश के आम चुनाव यहां लगभग दहलीज पर आ चुके हैं। ऐसे में जिस तरीके से फरवरी का महीना वर्तमान में चल रहा है और लोकसभा चुनावों को लेकर के जब यहाँ गिनती है वो उल्टी शुरू हो चुकी है और मतदान की तारीखों का भी जल्द ही ऐलान होना है, ऐसे में इस बात को लेकर भी ये चीज अब बड़ी नजरिए से देखी जा रही है कि जिस तरीके से इलेक्टोरल बॉन्ड पर यह फैसला आया है, ये यहाँ बीजेपी को एक भ्रष्टाचार वाली पार्टी साबित करने में बड़ी भूमिका निभाता नजर आ सकता है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें SPN9NEWS।